Hello and welcome to co-learner. We are dedicated to redefine your learning experience. Macroconomics की स्कूरी सेरीज के अंदर आज मैं आप से एक नही चाप्टर पर बात शुरू परूँगा. चाप्टर का नाम है Short-run Equilibrium Analysis. जैसे मैंने आपको हमारी पिछली वीडियो में बताया था कि अगर आपको AD and its components नहीं आता है तो आपको आने वाला चाप्टर समझ नहीं आएगा. तो अगर अभी तक आपने aggregate demand की वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज पहले उसको जाकर देख लीजे उसके बाद ही आपको टॉपिक समझ आना शुरू होगा. तो चलिए आज की यस टॉपिक में बार चुरू करते हैं हमारे वीडियो का जो पहली पाता थी वह आती है शॉटरन equilibrium आउटकुट के उपर सबसे पहले तो मुझे शॉटरन equilibrium का मतलब समझना है equilibrium का मतलब तो हम लोग को पता है equilibrium का मतलब state of balance economics में जगा जगा equilibrium पढ़ाय जाता है पर macro में आपके 12 के course में आपको सिर्फ shorter equilibrium ही कलोता है ऐसे equilibrium है जो आपको पढ़ाय जाता है तो आखेर ये shorter equilibrium होपको दिया किसने ये दिया है Keynes ने तो according to Keynes short term क्या है कैसा period of time है जिसमें level of output जो है वो define होगा by the level of employment मतलब Keynes ने यहाँ पर ये बोला अपने equilibrium में कि अगर हम लोग किसी भी economy का level of output जानना चाहते हैं अगर हम किसी भी economy के level of output पर बात करना चाहते हैं तो हम लोगों को उसके level of employment को judge करना पड़ेगा अब इस बात का मतलब क्या निकलता है इस बात का मतलब यह निकलता है कि अगर आप किसी भी economy में कि डिश बीडेश में आगर employment level जादा है अगर employment level जादा है तो इसका मतलब है output level भी जादा होगा मतलब बगर resources तोग aí Implant premium legal सरक human का नहीं बोला जा覺 यहाँ पर employment Level Labell सारे Regersources के बारे बात हो रही है तो अगर उस economy के अंदर ज्याधा implement ल्बल है Reger Cears co complete February जादा .... वहीं अ बात किसके बारे में कर रहे हैं कि equilibrium level का output कैसे निखाना जा सकता है तो कहने का मतलब क्या हुआ कि equilibrium level के अंदर level of employment और level of output जो है वो directly related एक बढ़ेगा तो दूसरा भी बढ़ेगा और एक कम होगा तो दूसरा भी कम होगा पट यह जो direct relation है यह कैसे शुरू होता है यह employment से आउटपूट के तरह जाता है आउटपूट से आउटपूट के तरह बात हो रही मतलब पहले आपको employment level समझना है उसी से आपको output level समझाना शुरू होगा अगली point पर बात करें तो यहां पर यह बात बोलेगी however यहां पर technology को constant assume करा गया है क्योंकि अगर हम यह मान ले कि technology हमारे पास advance है तो हो सकता है कम resource से भी हम लोग जादा output generate कर पाएं इसलिए यहां पर यह बोला गया कि technology जो है वो बिल्कुल constant हो उसमें कहीं कोई change नहीं आया इंस equilibrium level of output का मतलब होता है equilibrium level of employment तो अगर मुझे अब समझना पड़ेगा मुझे समझना यह पड़ेगा कि मेरे लिए क्या है क्या है क्या है क्युद्व लब तो हम दो कsticks है कि हम लोग को अचीब हो आप हम लोग एक और बार क्या करेंगे इन डोनोज terms का पहले ज़रा मतलब समझते हैं, तो what is aggregate supply, aggregate supply का मतलब होता है, वो desired level of output, जो producer wish to produce करते हैं, in an economy during an accounting year, मतलब वो desired level of output, जो producer चाहते हैं, कि वो एक साल के अंदर, अपना, वो implement, वो output level को अचीव कर सके हैं, वही aggregate demand का मतलब क्या है, वो desired level of expenditure, which that the people wish to spend in an economy on the purchase of good and service during an accounting year, तो अगर मैं यहाँ पर aggregate supply के बारे में बाग करता हूँ, तो मुझे क्या क्या term मिले, पहला मुझे मिला, कि desired level of output है, और producer wish to produce करते हैं, मतलब मैं अपर दो term आते हैं, एक आता है desired, दूसरा आता है producer कितना wish to produce कर रहे हैं, वही aggregate demand के अंदर भी क्या term आता है, desired term यहाँ भी आता है, यहाँ क्या बोला गया, wish to produce, यहाँ क्या बोला गया, wish to produce, और यहाँ पर क्या बोला गया, wish to spend, मतलब desired wish to spend, तो aggregate supply producer oriented concept हो गया, producer sector से निकला, उमारा producer sector है, वो कितना एक साल में बनाना चाहता है, वही अगर हम बात करते हैं, aggregate demand के बारे में, तो यह consumer oriented approach निकली, मतलब हमारा household sector की अप्रोच है, वो कितना खर्च करना चाहते हैं, तो equilibrium कैसे achieve होगा, जितना production sector ने बनाया, data aggregate supply है, उतना ही consumer sector, हमारा household sector खरीद लिए, data aggregate demand, तो अगर जितना बना, उतना ही खरीद लिया जाएगा, तो economy equilibrium पे पहुँच जाएगी, बात समझाई, जितना बना, अगर उतना ही खरीद लिया जाएगा, तो economy equilibrium पे पहुच जाएगी, तो हम लोग अगर यह बोने कि economy equate करती है, AS और AD से, then it achieves equilibrium level of GDP, when there are neither unwanted stock, nor unfulfilled demand, मतलब अगर कभी economy, aggregate supply और aggregate demand पर आ जाएगे, तो उसके दो implication होगे, पहला क्या होगा, कि नहीं कोई ही unwanted stock होगा, कोई unwanted stock भी नहीं होगा, कोई unfulfilled demand भी नहीं होगी, unwanted stock का मतलब क्या होगा, कि अगर मेरे पास producers ने जादा बना दिया, और consumer ने उतना नहीं खरीदा, तो हमारे पास कुछ stock बच जाएगा, जिसे हम लोग बुलाएंगे unfulfilled stock, unwanted stock, वहीं अगर हम यह बोलते हैं, कि consumers ने मांगा और producers उसको दे ना पाया, तो उसका मतलब क्या है, तो equilibrium पर जाने के लिए यहाँ पर दो approaches का अस्तमाल करा गया, पहला as is equals to ad और दूसरा saving is equals to investment, यह दोनों approaches सेम हैं, क्योंकि हम लोग एक से दूसरे को derive कर सकते हैं, अब आता है तीन basic assumptions in Keynes Theory, क्या तीन basic assumptions से, पहला basic assumption क्या था, कि हम एक short period का analysis करते हैं, आस पर Keynes Theory, equilibrium डिसकस करा जगा खानी, short period के लिए ही, हम आगे बात करेंगे, कि short period क्या होता है, दूसरा हमें closed economy में, मतलब कोई external relation नहीं है, ना ही कोई export होता है, ना ही कोई import होता है, कोई reservoir नहीं है, साथ ही में हम लोग या तो two sector economy में हैं, जहां पर सर्फ producer और household sector हैं, या फिर हम लोग three sector economy में भी हो स AS क्या है, perfectly elastic है, अब ये AS perfectly elastic का मतलब क्या हो गया, it is assumed कि economy के पास excess capacity already पढ़ी हुई है, क्या है ये excess capacity, इसका मतलब है, कि हमारे पास कुछ unemployed resources हैं, और हम जब जहें AS को बढ़ा सकते हैं, मैं अब तेरा तीनों बातों में दुबारा से बात करता हूँ, सबसे पहली बात क्या ह है, short period analysis, हमने उपर ही पढ़ा, क्या होता है, shorten, shorten का मतलब एक ऐसा time, जहां पर level of output जो है, हमारे level of employment के साथ, बदल जाता है, दूसरी बात, close economy है, तीसरी बात, AS perfectly elastic है, मतलब हम लोग aggregate supply को change कर सकते हैं, अपने हिसाब से इसको हम लोग बदल सकते हैं, मतलब अगर AS को बढ़ा है, दून options हमारे पास available है, तो अब यहां पर मैंने आपको बता दिया कि shorter equilibrium क्या होता है, ASAD क्या होता है, हाला कि मैंने आपको अपनी तक ही पता है कि saving investment भी अप्रोच होती है, अगली वीडियो में बात करेंगे, aggregate supply, aggregate demand के detailed analysis पे, अगर वीडियो पसंद आयो तो like करना ना हुआ